False breakouts के शिकार हम सभी कभी ना कभी बने होते हैं, कभी ना कभी नहीं बल्कि बहुत बार बने होते हैं। ये अभी आप निफ्टी का चार्ट देख रहे हैं और अगर आप इस एरिया को ऑब्जर्व करेंगे तो ये कैंडल यहाँ पर सपोर्ट लिया, अगर आगे आगे वाली कैंडल जो नीचे की साइड में आई उसने यहाँ पर वापस से सपोर्ट लिया उसी लाइन के पास में, यहाँ पर भी सपोर्ट लिया। तो ये एक एरिया, ये एक लाइन बहुत ही अच्छे से सपोर्ट जोन की तरह काम कर रही थी, सपोर्ट की तरह काम कर रही थी। फिर इस, इस कैंडल को ऑब्जर्व कीजिए, यहाँ पर क्या होता है, इस सपोर्ट जोन को, इस सपोर्ट लाइन को ये कैंडल ने नीचे की साइड में तोड़ दिया, ब्रेक कर दिया। तो यहाँ पर आपको क्या लगता है क्या हुआ होगा? यहाँ पर बहुत सारे ट्रेडर्स ने अपनी शॉर्ट पोजीशन क्रिएट कर ली होंगी निफ्टी में, या फिर बहुत सारे ट्रेडर्स ने पुट्स बाई कर लिए होंगे। और आगे क्या हुआ, आगे भी आपको बहुत ही क्लियर दिखाई दे रहा है कि नीचे की साइड में गया निफ्टी, थोड़ा सा वहां पे सपोर्ट लिया और वापस से ऊपर की साइड में गया। तो जिन्होंने भी शॉर्ट्स क्रिएट की होंगी या पुट्स बाई किए होंगे उनके साथ क्या हुआ होगा, उनका पैसा इरोज हो गया होगा, यानी कि उन्हें नुकसान में अपनी पोजीशन को हटाना पड़ा होगा। तो क्या इस सिचुएशन से बचा जा सकता था? क्या हम इसे पहचान सकते थे कि ये False Breakout है और हमें यहाँ पर ट्रेड नहीं करना चाहिए? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसी स्ट्रेटजी बताने वाला हूँ, ऐसी False Breakout strategy बताने वाला हूँ जिसमें ना, ना तो आप इसे शॉर्ट पोजीशन क्रिएट करने से बच जाते, बल्कि यहाँ पे आप बाई करते। इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल अगर आप करते तो इस कैंडल के एंड पे, इस कैंडल के क्लोज पे आप बाई करते, तो उसका रिजल्ट भी आपको सामने दिखाई दे रहा है। तो अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ में और चैनल से जरूर सब्सक्राइब करें। तो नमस्कार दोस्तों, मैं सुरेश आपका स्वागत करता हूं stay ahead यूट्यूब चैनल पर एक और धमाकेदार वीडियो के साथ में, जो कि है master this false breakout trading strategy using ATR indicator.
दोस्तों, हमारे सब्सक्राइबर्स की ह्यूज डिमांड के बाद हमने हमारा सिग्नेचर प्रोग्राम, मास्टर प्रोग्राम, जिसकी ऑफलाइन मोड में वैल्यू रुपीज अट्ठाईस हजार है, उसको वीडियो फॉर्मेट में रिलीज किया है सिर्फ चार सौ निन्यानवे में, जिसकी लेंथ करीब तीन घंटे की रहने वाली है। इस वीडियो प्रोग्राम में जो भी सिखाया गया है उसे अच्छे से सीख लिया तो फिर कभी भी आपको पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं होगी। इस बात की गारंटी मैं लेता हूं। ट्रस्ट मी, ये चार सौ निन्यानवे आपकी जिंदगी की सबसे बढ़िया इन्वेस्टमेंट रहने वाली है। वीडियो प्रोग्राम पाने के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है।
इस स्ट्रेटजी में दो चीजें, दो बातों का मैं बार-बार उल्लेख करूंगा, बार-बार बताऊंगा। Number one is swing high swing low और नंबर टू इज ATR. तो इन दोनों के बारे में आपको बेसिक पता होना चाहिए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं swing high या फिर swing low क्या होता है। कैसे पता करेगी कोई swing high क्या, क्या बना है अभी लेटेस्ट में, swing low क्या बना है, वो कैसे पता करे?
मान लीजिए कि निफ्टी ये है, ये चार्ट पर ही ध्यान देखते हैं, ये निफ्टी ऊपर की साइड में जाता जा रहा था, तो प्रीवियस ट्रेंड क्या था, अपवर्ड था। अभी हम ये देखना चाहते हैं कि उसका swing low क्या है, क्योंकि swing low के बाद में ही अपवर्ड मूवमेंट वापस से शुरू होती है, ठीक है। swing high, अगर मूवमेंट ऊपर की साइड में है किसी भी स्टॉक की या फिर इंडेक्स की, तो हम उसे swing low पर ज़्यादा ध्यान रखेंगे, क्योंकि swing low फिर अपना सपोर्ट बन जाता है और वहाँ पर हम लोग यूजुअली अपना स्टॉप लॉस वगैरह रखते हैं। तो इस केस में देखिए, ये कैंडल को ऑब्जर्व कीजिए, ये इसका swing low, पहले इस कैंडल के बारे में बता देता हूँ। चलिए, ये कैंडल का लो जो बना है इस एरिया के पास में, तो हमें क्या देखना है कि इस कैंडल के पीछे की दो कैंडल का लो इस कैंडल के लो से ज्यादा होना चाहिए, ऊपर की साइड में होना चाहिए, ठीक है, क्लियर। इस कैंडल का लो से प्रीवियस दोनों कैंडल के लो ज्यादा होने चाहिए और उसके आगे की दो कैंडल्स के भी लो ज्यादा होना चाहिए। तो इस केस में क्या हो रहा है, इसका लो से प्रीवियस के दो कैंडल के लो भी ज्यादा है, आगे के लो भी ज्यादा है। इसका मतलब हमारा swing low क्या बन गया, ये इसका लो हमारा swing low बन गया, ठीक है। आगे क्या हुआ, आगे निफ्टी चला चला और यहाँ पर इस कैंडल को ऑब्जर्व कीजिए, इस कैंडल का लो से प्रीवियस दोनों कैंडल की लो ज़्यादा है और आगे की भी लो ज़्यादा है, तो क्या बन गया अभी हमारा न्यू swing low क्या बन गया, ये बन गया। आई होप आपको swing low क्या होता है बहुत ही क्लियर हो गया होगा, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना ज़्यादा ज़रूरी है, और क्योंकि वरना आप इसे अच्छे से समझ नहीं पाओगे, ठीक है। तो swing low क्या होता है वो क्लियर हो गया। अभी मैं आपको बात करता हूँ ATR के बारे में। देखिए दोस्तों, मैंने अपने पिछले वीडियो में जो कि है जिसमें मैंने बताया हुआ है कि स्टॉप लॉस और टारगेट कैसे सेट किया जाता है ATR indicator का इस्तेमाल करते हुए, उसमें मैंने ATR के बारे में बहुत ही डिटेल में बताया हुआ है, जिसकी लिंक मैं ऊपर की साइड में दे रहा हूँ, वहाँ पे आप क्लिक करके उसे देख सकते हैं और जरूर देखिए, उसमें आपको बहुत सारा बहुत कुछ अच्छा सीखने को भी सीखने को भी मिलेगा। फिर भी फटाफट से मैं बेसिक्स क्लियर कर देता हूँ। सबसे पहले ATR indicator को लगाना कैसे है, आप अपने इंडिकेटर्स में जाइए या फिर फंक्शंस में जाइए, जो भी आप यूज़ कर रहे हैं वहाँ पे ATR सर्च कीजिए या फिर average true range सर्च कीजिए, average true range, और उसे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप क्लिक करोगे वो ATR indicator आपके चार्ट के ऊपर आ जाएगा। ये रेड वाली लाइन है ATR की, ठीक है। इसे इसका मैं कलर चेंज कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। स्टाइल में जा करके मैं इसका कलर येलो कर देता हूँ ताकि आपको ढंग से दिखाई दे। अब आगे की बात क्या ध्यान रखने वाली है कि ATR की जो भी सेटिंग होगी वो 14 रखिए। लेंथ इनपुट्स में जाइए, उसकी लेंथ 14 होनी चाहिए, ये डिफॉल्ट सेटिंग है, इस डिफॉल्ट सेटिंग को हम चेंज नहीं करेंगे, ठीक है। तो 14 हमारी सेटिंग होनी चाहिए, इसमें हम कोई चेंज नहीं लेकर के आएंगे। तो हमारा ATR indicator अच्छे से लग गया है। अभी थोड़ा सा बेसिक बता देता हूँ ATR के बारे में। ATR का मतलब होता है average true range, यानी कि बहुत ही साधारण भाषा में कहूँ तो एवरेज मूवमेंट कितना है, जो भी आप स्टॉक देख रहे हो या फिर जो इंडेक्स देख रहे हो उसका एवरेज मूवमेंट क्या है पिछली चौदह कैंडल को ध्यान में रखते हुए। मान लीजिए कि ये ये कैंडल के पास में मेरा कर्सर है और आप ATR indicator के के ऊपर ध्यान रखिए, वहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है 50.95। इसका क्या मतलब हो गया कि इस कैंडल से लेकर के पिछली चौदह कैंडल का का एवरेज मूवमेंट कितना है 50.95, यानी कि 51 पॉइंट्स निफ्टी मूव कर रहा है पिछली चौदह कैंडल को ध्यान में रखते हुए, ये बता रहा है। ठीक है, बहुत ही क्लियर हो गया है कि ATR क्या होता है, और मेरा वो वीडियो जरूर देखिएगा, उसमें और भी ज़्यादा आपको अच्छे से ध्यान हो जाएगा। अभी हम सीधे चलते हैं स्ट्रेटजी के ऊपर, क्योंकि swing low और ATR दोनों पॉइंट्स मैंने कवर कर लिए हैं। इस स्ट्रेटजी को मैं तीन स्टेप्स में बताने वाला हूँ। पहले स्टेप में हम क्या देखेंगे कि जो भी हमारा swing low क्या है, अगर निफ्टी ऊपर की साइड में चल रहा है तो हमें swing low पता करते रहना है आगे आगे जैसे जैसे चलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्योंकि यहाँ पे मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे breakdown आया है तो वहाँ हम कैसे कर सकते थे, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे जो भी swing low है, ये कैंडल का लो उसकी प्रीवियस दोनों कैंडल का लो जो भी है वो इस वाली कैंडल से ज़्यादा है। ठीक है, यहाँ वाला, यहाँ उसके आगे वाली कैंडल का भी लो इस कैंडल से ज़्यादा है, तो हमारा swing low क्या बन गया, ये कैंडल का लो हमारा swing low बन गया। तो मैं उसे हाईलाइट कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखता रहे चार्ट के ऊपर। ठीक है, तो ये हमारा swing low पता चल गया। अब यहाँ पे breakdown आता है। स्टेप नंबर टू क्या है, हम देखेंगे कि breakdown आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो इस केस में क्या हुआ, breakdown आया है। ठीक है, तो यहाँ पर ये अभी हमारे लिए कैंडल सबसे ज़्यादा जरूरी होगी। अभी इस पर हमें क्या करना है वो ज़्यादा ध्यान रखना है। अभी स्टेप नंबर थ्री क्या होगा, स्टेप नंबर थ्री ये है कि हमें इसका ATR देखना है, इस कैंडल का ATR देखना है। इसका ATR कितना है 50.42, इस कैंडल का ATR कितना दिखाई दे रहा है 50.42, यानी कि करीब 51 पॉइंट्स का है। अभी आगे क्या देखने वाली बात है कि ये कैंडल का जो भी कैंडल ने breakdown दिया है या फिर breakout दिया है, इस केस में breakdown दिया है, तो उसका हाई से लेकर के लो के बीच का डिफरेंस कितना है। तो यहाँ पर अगर अगर आप देखोगे हाई ऊपर की साइड में हाई दिखाई दे रहा है 14,681 और लो क्या है 14,625। तो इसके बीच का डिफरेंस कितना आ गया 25, 25, 50, 56 पॉइंट्स का हमारा इसका डिफरेंस आ गया। ठीक है, 56 पॉइंट्स। हमारा ATR कितना है 50.42। तो हमारी जो भी ATR की वैल्यू है और इसकी जो लेंथ है, इसकी जो भी डिफरेंस आ रहा है हाई और लो के बीच में, वो होना चाहिए वन ATR से लेकर के टू ATR के बीच में। यानी कि वन ATR कितना है 50.42 है, टू ATR कितना होता 100 होता है, बहुत ही सिंपल है, 102 होता है एवरेज। तो इसकी जो हाई और लो के डिफरेंस, हाई और लो के बीच का डिफरेंस 50 से लेकर के 100 के बीच में होना चाहिए था, बहुत ही साधारण भाषा में बता रहा हूँ। अगर वो 50 से लेकर के 1 ATR से लेकर के 2 ATR के बीच में है तो इसका मतलब है कि यहाँ पे एक False Breakout हो सकता है। ठीक है, इस केस में क्या हुआ, इसका अब डिफरेंस हमने क्या फाइंड आउट किया था, 56 पॉइंट्स का डिफरेंस है, हाई और लो के बीच का डिफरेंस 56 कितना है, 51 पॉइंट है। इसका मतलब क्या हो गया कि ये जो डिफरेंस है हाई और लो के बीच का डिफरेंस, वो 1 ATR से लेके 2 ATR के बीच में है, बहुत ही साधारण है। ठीक है, इसका मतलब हम यहाँ पे क्या करते, यहाँ पे हम बाई पोजीशन क्रिएट करते हैं, यहाँ पे हम निफ्टी में बाई करते हैं, क्योंकि ये हमारा कैंडिडेट बन गया था कि यहाँ से ये False Breakout होने वाला है, false breakdown होने वाला है और यहाँ से मूवमेंट ऊपर की तरफ ही रहने वाली है। तो इस केस में हमने अच्छे से देखा कि ऊपर की साइड में निफ्टी चलने लग गया। अभी आप स्ट्रेटजी बहुत ही अच्छे से समझ सक-, समझ चुके हैं। एक और एग्जांपल मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है, आपका ताकि डाउट क्लियर हो सके, हो सके। अभी हमें क्या देखना है, swing low क्या है, अगर हमें breakdown को रीड करना है तो, ठीक है, swing low क्या है हमारा, ये वाली कैंडल, इस कैंडल को ऑब्जर्व कीजिए, इसकी पिछली दोनों कैंडल को देखिए, उनका लो देखिए, ये वाले लो से पिछले दोनों कैंडल का लो ज़्यादा है, तो ये हमारी कंडीशन सेटिस्फाई होती है। आगे, आगे की दोनों कैंडल का भी लो ये वाली लो से ज़्यादा है, तो हमारा swing low क्या बन गया, हमारा swing low ये कैंडल का लो हमारा swing low बन गया। बहुत ही साधारण सी बात है, ठीक है। अभी आगे, आगे क्या होता है, माफ कीजिएगा, अभी आगे क्या होता है, निफ्टी थोड़ा सा ऊपर जा रहा था और यहाँ से एक breakdown आता है, तो यहाँ पर भी क्या हुआ होगा, यहाँ पर भी अधिकांश ट्रेडर्स ने अपनी शॉर्ट पोजीशन क्रिएट कर ली होंगी, यानी कि निफ्टी को बेचना शुरू कर दिया होगा या फिर पुट्स बाय करने शुरू कर दिए होते। और हम क्या करेंगे, हम ये देखेंगे कि इस कैंडल का ATR कितना है। इस कैंडल का ATR आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो कितना दिखाई दे रहा है, 63.59। तो इसका डिफरेंस कितना होना चाहिए हमारे हिसाब से, 1 ATR से लेकर के 2 ATR के बीच में इस कैंडल का हाई और लो के बीच का डिफरेंस होना चाहिए। तो 1 ATR से लेके यानी कि 63.59 से लेकर के उसका सेकंड, 2 ATR कितना होता है, 63.59 का डबल, यानी कि 127, 127 के बीच में होना चाहिए। 63.59 मतलब 64 से लेकर के 127 के बीच में इसका डिफरेंस होना चाहिए, हाई और लो के बीच का डिफरेंस। तो अभी हाई और लो के बीच का डिफरेंस देख लेते हैं कितना है। हाई कितना दिखाई दे रहा है 14,492 और लो कितना दिखाई दे रहा है 14,369, यानी कि इसका डिफरेंस कितना हो गया 120, 21 के आसपास में इसका डिफरेंस हो गया। एग्जैक्ट आप देख लीजिएगा, कैलकुलेट करके देख लीजिएगा। तो इसका डिफरेंस यानी कि हमारे 1 और ATR और 2 ATR के बीच में फॉल कर रहा है, यानी कि ये कंडीशन भी हमारी सेटिस्फाई हो रही है, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, हम इसे बाई करते, शॉर्ट नहीं करते बल्कि बाई करते, ठीक है। अगर बाई करते तो आप उसका परिणाम भी आगे देख पा रहे हो कि कैसा होता। आई होप आपको इसमें नया कुछ बहुत कुछ सीखने को मिला होगा दोस्तों। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को you know फैलाइए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। आई होप आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। Thank you so much for watching. जय हिंद।